Hello friends, welcome to my channel again. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए लाई हूँ अदरक के गटागट बनाने की रेसिपी। तो स्टार्ट करते हैं आज हम अदरक के गटागट बनाना। अदरक के गटागट बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो अदरक लिया है। अदरक को हमने अच्छे से वॉश कर लिया। सबसे पहले हमने इसे छीला और उसके बाद अच्छे से वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद अब हम इनको छोटे छोटे पीसीज में कट कर लेंगे। यहाँ पर सारी अदरक को हमने कट कर लिया है और कट करने के बाद इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा सा इसमें दूध डाला और इसे ग्राइंड करेंगे। दूध डालकर हमने इसे ग्राइंड किया और अभी ये मोटा ग्राइंड हुआ है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा दूध और डाल लेंगे जिससे कि ये बारीक ग्राइंड हो जाए। और इसका हमें बारीक पेस्ट बनाना है गटागट बनाने के लिए। तो यहाँ पर हमने थोड़ा दूध और डाला, इसे ग्राइंड करेंगे। गैस पर हमने कढ़ाई रखी और इसमें घी डाल लिया है। घी मेल्ट होने लगा है तो अब यहाँ पर जो हमने ग्राइंड किया हुआ अदरक रखा है उसे इसमें डाल लेते हैं। हमें अदरक की गटागट बनाने के लिए अदरक को बिल्कुल बारीक ग्राइंड करना है और अब इसे हम यहाँ पर रोस्ट करेंगे। रोस्ट हमें तब तक करना है जब तक इसमें से पानी बिल्कुल सूख जाए। पानी को सूखने देंगे और बढ़िया से रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अदरक में से पानी सूखने लगा है और बिल्कुल तले से ना लगे, इस बात का हमें ध्यान देना है। अदरक को हमने यहाँ पर रोस्ट किया। अब एक पाव हमने यहाँ पर चीनी डाल ली है। आप चाहें तो यहाँ पर गुड़ भी डाल सकते हैं और चाहें तो चीनी डालकर भी इसे बना सकते हैं। गुड़ डालकर भी ये बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। चीनी डालने के बाद इसमें लिक्विड बनने लगा है और हम इसे रोस्ट करते रहेंगे जब तक कि ये लिक्विड बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। इसे हमें इस ढंग से बनाना है कि हम इसके गटागट तैयार कर सकें। कंसिस्टेंसी को ध्यान में देना है कि ये जमने लायक तैयार हो। तो इसे रोस्ट करते रहेंगे और बढ़िया से इसे जमने लायक बनाना है। तो हाथ को बिल्कुल एक साथ चलाना है जिससे कि ये तली पर ना लगे और तली पर लगने से इसके टेस्ट में कड़वाहट सी आ जाती है और अच्छा नहीं लगता है। अब आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी बिल्कुल जमने लायक हो गई है। तो हमने गैस ऑफ़ कर ली है और गैस ऑफ़ करने के बाद इसे हम एक प्लेट में खाली कर लेते हैं। हमने एक प्लेट में फॉइल पेपर लगाया और इसमें हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इसके गटागट बनाने हैं। इसे हमें थोड़ा ठंडा होने देना है। बहुत ज़्यादा गर्म में हम बना नहीं सकते और बहुत ज़्यादा हमें ठंडा भी नहीं करना है जिससे कि ये टाइट सा हो जाए और हम इसके गटागट तैयार नहीं कर पाए। अब यहाँ पर ये गुनगुना हो गया है तो हमने हाथों में लिया और इसकी छोटी छोटी सी गोली बनाना स्टार्ट किया। आप चाहें छोटी बड़ी जैसी भी आपको पसंद है उस साइज़ में इसे बनाकर रख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, बदलते मौसम में हमारा गला अक्सर ख़राब हो जाता है, खांसी, नज़ला, जुकाम हमें होता है तो हम अदरक के गटागट ले सकते हैं जो काफ़ी गले के लिए आराम पहुंचाता है और बहुत अच्छा है। तो हम ऐसे ही अदरक के गटागट बनाकर रख सकते हैं और इसे हम सुबह या शाम कभी भी ले सकते हैं, जिससे कि हमें इससे आराम मिलेगा और हमारा गला सही रहेगा। तो बदलते मौसम में हम गटागट बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसे ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे गटागट बनकर हो गए हैं तैयार। और अगर आपको आती है मेरी वीडियो पसंद तो प्लीज़ कीजिएगा लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब। और फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमने गटागट बनाकर तैयार किए हैं। जब भी आपको गला ख़राब लगता है तो आप ऐसे ही गटागट बनाकर लीजिए और आप नज़ले से निजात पाइए। और मेरी वीडियो को कीजिए लाइक, अपने फ्रेंड्स में शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.